कानपुर में जबरन धर्मांतरन कराने के प्रयास का मामला सामने आया है धर्मांतरन कराने के दबाव डालने वाला प्यक्ति कोई और नहीं बलकि महला का पती है जो अपनी पत्नी और बेटे पर जबरन धर्मांतरन करने का दबाव डाल रहा है दिरसल कल्यानपुर्फ आवास विकास सिनिवासी 2015 में से शादी हुई थी तो उनों का जीवन हसी खुशी चल रहा था परिवार में एक पांच साल का बेटा भी है पीडिता स्मिता श्रवास्तव ने आरोप लगाया है कि बीते कुछ समय पहले से पती उस पर और बेटे पर जबरन अपना धर्म बदल कर मुस्लिम धर्म अपनानी का दबाव डाल रहा है जब पीडिता ने विरोध किया तो पती ने उसकी बेरहमी से बिटाई कर दिया और इसके साथ ही अपने पांच साल के बेटे को जान सिमार ने कप रियास किया इस मामले पर पीडिता ने पिता पर कल्यान पुर्थाने में जबरन धर्मांतरन कराने का आरोप लगा कर शिकायत तर्स कराई है जिसके बाद पुलिस जब आरोपी को पकड़ने कई तो वो पुलिस से भी फिड़ कया और हाथा पाई करती चिसका पीटियो अप सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है पीडिता की तहरीर के बाद पुलिस चांच कर रही है कि अब पहले है तो इनके बातचीत में हावाव में बदनाव आगे मुस्लिमों को तरह भियाइब करने लगे नवाज पढ़ाते थे लुझा रहते थे वहाँ का जल पानी अबर लाये थे पहले कौह तो अनको पिलाते थे और मांज पिलाते थे मांजुको भी तोप हई एले ले लगे थे और नवाज पढ़ने के लिए करते है थे इसका मेरी बेन नीं बिरुुत किया तो यह जो है उसके आदमाल पर लडाई जाया करते थे दो साल पहले करीबी अजमेर सरीव गए हुए थे मेरे पती वहां से लोटने के वार मैंने इनके रहन सहर में बदलाव देखा देखा कि यह टोपी लगाते हैं नमाज पड़ते हैं रोजा रखते हैं और आए दिन लडा कि मैं मुस्लिम बन जा थाना कल्यानपुर पर बीती रात एक आवेदक ने प्रात्न पत्र दिया है कि उसका दामाद उसकी बेटी के साथ मार्पीट करता है उसके नाटी के साथ मार्पीट करता है और कभी-कभी झगड़ा करते समय वह यह भी कहता है कि तुम धन्व परिद कर लो चुकि यह परिवार हिंदू परिवार है और प्रतम द्रिश्टिया एक दिन पहले पत्पत्नी में जगड़े की बात आई थी जिस पर थानास्थागी पुलिस ने आरूपी लड़के का एक सुख्यों में चालांग कर दिया था इस सम्मझ में अभियोध पंजी करत का ज ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और हाँ बेल आईकॉन दबाना ना भूले ताकि हर ख़बर का आपडेट आप तक पहुंचे तुरंद आप हमें स्टार ट्विटर और फेस्बुक पर भी फॉलू कर सकते हैं हमारे आईडी है अट ते रेट ज्यम्धी नियूस फ्लाश